27 दिसंबर 2021 को पड़ल मैदान मंडी हिमाचल प्रदीश में प्रधानमंत्री श्री नरींद्र मूदी प्रदीश की जनता को संबोधित करेंगे अवसर है भारत की आजादी का अम्रित महोथसभ राजपूत सभा का 36 स्थापना दिवस राजपूत सभा भवन मंडी में मनाया गया इस अपसर पर एक बैठक का आयोजन किया गया बैठक किया ध्यक्षता जिला ध्यक्ष इंदर सिंग ठाकुर ने की सभा के सभी सदस्यों ने संस्थापक स्वर्गिय ज्यान सिंग गुलेरिया की प्रतिमा पर श्रदा सुमन अर्पित किये जिला ध्यक्ष इंदर सिंग ठाकुर ने बताया कि राजपूत सभा की कारे कारणी ने परदेश के सभी ब्लोकों में राजपूत समाज के लोगों की समस्याओं को हल किया है उन्हेंने सरकार से मांग की है कि राजपूत कल्यान बोर्ड में पंजिक्रित सभा के परधान और सचिप को शामिल किया जाए तथा आरक्षन को जाती के बजाए आर्थिक अधार पर करें उसको साभा के बारे में जो बात की हमने जो मांगे हैं उनके बारे में पहत प्याद आपर हमारे हमने अधारक्शन के मुझ everyday पठ सरकार तो रॉप मांगे हमारीес काफी से चलीनिया उनके बारे में. कि अपने लोगों से अपने लोगों से अपने लोगों से अपीड किते हैं आप घर घर जाकर करें और लोगों को अपने जो यूट से कि अपने लोगों को हमने अपने जो मारी पूरे जिले में इसको चाली बतारी है काहिया जगर है अपने इसकी मुणा रखी हैं और उसके हर एक आदमी जो हम काम करना है मल अबर किया है मंडी से दिववे हिमाचल टीवी के लिए अजे रांगडा की रिपोर्ट 27 दिसंबर 2021 को पड़ल मैदान मंडी हिमाचल प्रदीश में प्रधानमंत्री श्री नरींद्र मूदी प्रदीश की जनता को संबोधित करेंगे अवसर है भारत की आजादी का अम्रित महोटसब हिमाचल प्रदीश के पून राजियत्व का स्वण जयनतीवर हिमाचल सरकार पूरा करही है उपलब्दियों भरा चार वर्ष का कारेकार भारत के यशस्वी प्रदानमंत्री के करकमलों से समपन होगा हम सभी साक्षी बनेंगे माननीय प्रदानमंत्री द्वारा दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरमनी में 27,000 करोड रुपे की परियोजनाओं के शिलान न्यास के आप सभी इस कारिक्रम में साधरा मंत्रित हैं दिनांग 27,000 दिसंबर 2021, 11 बजे पूरवान पड़ल मैदान मंडी हिमाचल प्रदीश में अधिक से अधिक संख्या में शामिल होकर कारिक्रम की शोभा बढ़ाएं इस कारिक्रम का सीधा प्रसारण आप DD News, DD हिमाचल तता हिमाचल प्रदीश के माननिय मुख्य मंत्री के ओफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी देख सकते हैं सीवा और सिध्धी के चार साल सम्रिध्धी के